नल्लड़ में स्थित महादेव शिव मंदिर के अंदर ढाई हज़ार लोग फंसे हुए थे, मंदिर के अंदर शरण लिए हुए थे, दहशत में थे। पंडित जी का कहना है कि करीब छः घंटे वो दहशत के थे, वो जो घंटे दहशत के थे पंडित जी वो कैसे बीते?
देखिए, बात ऐसी है कि स्थिति तो तकरीबन सबके सामने ज़ाहिर ही है जी, सब जान ही रहे हैं। इस जो न्यूज़ को हर चैनल पे दिखाया जा रहा है, इसमें तो आप भी सहमत हैं, आप भी इस चीज़ को देख सकते हैं। लेकिन ये था कि जो पब्लिक के वो ढाई घंटे मंदिर के अंदर फंसे हुए थे, वो काफ़ी जो थे दर्दनाक थे, थोड़े सहमे हुए थे, डरे हुए थे, लोग काफ़ी डरे हुए थे क्योंकि चारों तरफ से गोलीबारी हो रही थी बाहर और मंजर थोड़ा सा गंभीर ही था ये।
उस दिन आप सुबह से पूजा अर्चना में थे, किस समय ये पूरी घटना हुई, आपको कब पता चला?
देखिए, बात ऐसी है कि जब यहाँ से यात्रा वापसी गई थी तो दो बजे के बाद ये मंदिर के बाद ये घटना हुई तो लोग तकरीबन लोग तीन सवा तीन से बीच अपना मंदिर में आए। तो जब मंदिर में आए तो हमने देखा कि ये तो वही हैं जो अभी यहाँ से दर्शन करके गए थे कुछ समय पहले। तो आगे माहौल ज़्यादा ख़राब होने लगा, गोलीबारी हुई है, स्थिति काफ़ी ख़राब हुई है, लोग भी घायल हुए हैं, मंदिर के अंदर भी गोलीबारी हुई है, बाहर जो बड़ा मंदिर का गेट है वहाँ भी हुई है, तो वहाँ स्थिति मतलब काफ़ी गंभीर रही जी।
लोग मतलब यहाँ पर संख्या बढ़ती चली गई शरण लेने वालों की।
हाँ, तकरीबन ढाई हज़ार के करीब यहाँ लोग थे मंदिर के अंदर।
आप किस जगह पर मौजूद थे?
देखिए, जहाँ हम खड़े हैं इससे थोड़ा सा ऊपर सीढ़ियाँ जो बन रही हैं, हल्की सी, ये जो आप देख रहे हैं ये छोटी सी सीढ़ियाँ हैं, इसी जगह पे मैं खड़ा था। तो
और आप लोगों को सांत्वना दे रहे थे कि
हाँ हाँ जी, यही है कि अपना प्रशासन द्वारा मांग की गई थी कि उन्हें जल्दी यहाँ भेजा जाए ताकि यहाँ शांति हो सके, क्योंकि लोग काफ़ी हड़बड़ी में थे।
तो लोगों में महिलाएं भी थी, बच्चे भी थे।
हाँ जी, महिलाएं भी थी, बच्चे भी थी, सबने अपनी सुरक्षा के लिए जो जहाँ कमरा बना हुआ है,
तो ये जो कमरे हैं इनमें महिलाओं और बच्चों को आपने शरण दिलवाया।
हाँ, उन्हें शरण दिलवाई ताकि ये है कि उन्हें परेशानी ना हो, तो क्योंकि पहाड़
बच्चे और महिलाएं तो बहुत ज़्यादा दहशत में होंगे।
हाँ, दहशत में तो देखो हर कोई हो जाता है ऐसी स्थिति को देख के, क्योंकि स्थिति काफ़ी गंभीर हो चुकी थी।
ये जो पहाड़ियाँ गोलियाँ यहाँ मंदिर परिसर में भी चल रही थी,
बिल्कुल, मंदिर परिसर के अंदर भी गोली चली है तकरीबन।
पहाड़ियों पर भी।
हाँ जी, पहाड़ पे से चढ़ी है और अपना मंदिर के बाहर भी तकरीबन गोलियां चली हैं, तो उसमें लोग घायल भी हुए हैं, परेशान भी हुए हैं।
तो यहाँ पर ये जो पूरा प्रीमिसेस है, इधर से घुमा, ये जो पूरा प्रीमिसेस है यहाँ पर लोग थे पंडित जी, यहाँ तक पूरे कहाँ तक लोग थे?
हाँ हाँ हाँ। लोग जहाँ हम खड़े हैं यह पूरा भरा हुआ था, मंदिर का अंदर का मठ पूरा भरा हुआ था।
हाँ
आपको बैकग्राउंड दिखाया, कमरे दिखाए हैं, वो पूरे भरे हुए थे।
हाँ, ये प्रांगण जो अभी
ये प्रांगण था, इसमें हवन कुंड ये बना हुआ है, लोग हाँ हाँ, ये पूरा भरा हुआ था, क्योंकि यहाँ जो है ज़्यादा ना ज़्यादा ना तो ये है, ये पूरा भरा हुआ था, तो अपना नीचे के हॉल है वो पूरे भरे हुए थे।
ये वाला हवन कुंड जिसमें अभी पैरामिलिट्री फोर्स है। हाँ नहीं नहीं बस पैरामिलिट्री जी। कौन से वाले? ये वाले जो हॉल है, अच्छा ठीक है।
हाँ बिल्कुल,
और जो बाहर सामने पार्किंग है यहाँ पर भी गोलीबारी हो रही थी इस जगह?
हाँ बिल्कुल, गोलीबारी नियंत्रण हो रही थी, पहाड़ से भी हो रही थी, गेट के बाहर भी हो रही थी, और अपना ये है इस स्थिति में लोग घायल भी हुए, परेशान भी हुए।
पुलिस प्रशासन कहाँ था उस समय?
देखिए, प्रशासन, मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, जहाँ आपने मेरे से पूछा कि मैं कहाँ खड़ा था, तो मैंने आपको बताया कि मैं यहाँ खड़ा था, और उस स्थिति से, उस जगह से मुझे उतना ही दिखाई दिया गया जितना परमात्मा ने मुझे आंखें दे रखी है।
तो जो वीडियो सामने आए हैं वो इस पार्किंग के हैं, यहाँ पर छुपे हुए लोग।
हाँ ये देखिए जो भी वीडियो आपके सामने आ रहे हैं वो देखिए, मैंने अपनी आंखों से तो प्रॉपर नहीं देख पाया, लेकिन ये है कि मंदिर के अंदर जो है गोलीबारी हुई है, लोग यहाँ से घायल हुए हैं, मंदिर के बाहर भी, मंदिर के अंदर भी, पहाड़ से भी गोलीबारी हुई है।
हम्म।
कुछ लोग घायल हुए हैं जिनको यहाँ से ले जाया गया, कुछ शायद मृत भी हुए हैं, क्योंकि इसकी जानकारी मुझे जब नहीं मिल पाई।
बहुत दहशत में लोग थे, लेकिन जब प्रशासन ने उनको रेस्क्यू करना शुरू किया, जब आप बता रहे हैं सात बजे तक तमाम लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया, तब उनको बहुत राहत मिली होगी।
हाँ बिल्कुल, राहत तो मिलती है जी। जब एक बार मान लीजिए एक आदमी खड्डे में गिर जाए और उसे भय रहता है कि मैं निकल नहीं पाऊँगा, तो उसकी जब उसे लगता है कि हाँ मुझे एक आस है, मेरे को निकालने के लिए कोई है, मेरे साथ कोई खड़ा है, तो उसे एक सहानुभूति हो जाती है, एक तसल्ली हो जाती है।
तो यहाँ पर जो लोग थे सब ऊपर वाले का नाम ले रहे थे जब
हाँ देखिए, नाम तो लेते हैं ऐसी स्थिति में तो कौन नाम नहीं लेगा जब मौत सामने खड़ी हो।
बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि मौत सामने आ गई है।
देखिए स्थिति तो ऐसे ही है, जब बाहर का मंजर आप देख सकते हैं, गेट के बाहर गाड़ियों की गाड़ियां फूक रही थी, गोलियां की गोलियां चल रही थी, प्रशासन सामना कर रहा था, जिसमें अपने प्रशासन के लोग भी शायद घायल हुए और अतिरिक्त भी घायल हुए। अब ये कौन संप्रदाय के लोग थे इस बारे में तो हमें पता नहीं, लेकिन ये था कि कुछ बंदे घायल हुए हैं, शायद कुछ मृत भी हुए हैं।
ये पूरी पहाड़ियों पर से सब बदमाश और जो उपद्रवी थे, दंगाई थे, वो सब चढ़े हुए थे,
हाँ देखिए, पूरी पहाड़ियों का तो नहीं पता, लेकिन ये है कि किसी पहाड़ी के कोने से अंदर की तरफ गोलियां बरसाई जा रही थी।
गोलियां लगातार बरस रही थी।
जी।
ठीक है पंडित जी, धन्यवाद। ये पूरा पंडित जी ने मंजर बयान किया, वो छः घंटे जो दहशत के थे, जब लोग इस मंदिर परिसर के अंदर अपनी जान बचाकर फंसे हुए थे, जो लोग यहाँ से दर्शन करके गए थे और उसके बाद फिर वापस इसी मंदिर के अंदर शरण ली थी। जो वीडियो सामने आया है वो इसी पार्किंग का है। यहाँ पर तमाम गाड़ियाँ खड़ी हुई थी, पुलिस फोर्स और लोग यहाँ गाड़ियों के पीछे छिपकर अपनी जान बचा रहे थे, क्योंकि ये जो पहाड़ियाँ सामने से दिख रही हैं, क्योंकि तीन तरफ से ये नल्लड़ महादेव मंदिर अरावली की पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इन पहाड़ियों के ऊपर दंगाई मौजूद थे, असामाजिक तत्व, आपराधिक तत्व मौजूद थे और वो लगातार फायरिंग कर रहे थे। जो मंदिर के अंदर लोग थे, पंडित जी ने बताया कि जो हॉल्स थे उसके अंदर महिलाओं बच्चों को शरण दी, जो यज्ञ कुंड है उसके ऊपर भी शेड है, वहाँ पर भी लोग शरण लिए हुए थे। पूरा मंदिर परिसर करीब ढाई हज़ार लोगों से भरा हुआ था और दहशत का ऐसा माहौल था कि हर आदमी को लग रहा था कि उसकी जान पर बनाई है। और जब प्रशासन ने उनको रेस्क्यू कराया तब उनकी जान में जान आई, तब उनको लगा कि उनकी ज़िंदगी बच गई है। लेकिन ये जो मंदिर है और ये जो पूरी पार्किंग है, तस्वीरें जो अब सामने आ रही हैं वो गवाह है कि दहशत कितनी ज़्यादा थी, किस तरीके से इन अरावलियों की पहाड़ियों पर से लगातार फायरिंग हो रही थी। और सिर्फ मंदिर के अंदर ही फायरिंग नहीं हो रही थी, बल्कि बाहर की तरफ जो सड़क है मंदिर की, वहाँ पर तमाम गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया था। सीधे तौर पर अब देखना यह है कि प्रशासन इस पूरे मामले में कार्रवाई कर रहा है, कार्रवाई करने का दावा कर रहा है, एफआईआर दर्ज की गई है, लेकिन इस दंगों की जो मास्टरमाइंड है, इन दंगों की प्लानिंग में जो शामिल हैं, उन लोगों को कब तक पुलिस गिरफ्तार कर पाती है और कब उनके चेहरों से नकाब हट पाते हैं जो कि इस दंगे की साजिश के असली गुनाहगार हैं। Rumanullah Khan, news nation, Nuh, Haryana.